नमस्ते, मैं पल्लवी हूं और आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। सोशल मीडिया पर टहलते हुए एक वीडियो मेरे हाथ लगा, मैंने सोचा आपके साथ साझा करती हूं। जब बीजेपी कार्यकर्ता Rahul Gandhi मुर्दाबाद के नारे लगाते हैं, तब एक युवक उस पूरे कार्यकर्ताओं के बीच खड़ा होकर नौकरी के मुद्दे पर ऐसा लथाड़ता है कि देखने वाली चीज थी। मतलब ये सोचिए कि कार्यकर्ताओं के बीच Rahul Gandhi मुर्दाबाद के नारे लगाते हुए एक शख्स आकर सिर्फ ये कहता है कि झूठी बात क्यों कर रहे हो, धर्म के नाम पर हमें क्यों लड़ा रहे हो, नौकरी का क्या एजेंडा है ये बताओ। ये वो वीडियो है जो कहीं ना कहीं वर्तमान हकीकत को दिखा रहा है। मतलब नौकरी एक ऐसा सवाल है ना जो सरकार के सामने एक सबसे बड़ी चुनौती है। इस बार लोकसभा के चुनाव में भी सबसे ज़्यादा नुकसान अगर कुछ किसी भी चीज़ की वजह से बीजेपी को हुआ है तो वो नौकरी की वजह से हुआ है। मतलब जिस तरीके से पेपर लीक की खबरें आती रही, जिस तरीके से वैकेंसी खाली है, नौकरियां नहीं मिल रही हैं, ये सभी वजह हैं जो युवाओं को खासा नाराज़ करती है कम से कम बीजेपी के लिए। ये युवक का वीडियो देखिए, आपको लगेगा कि इतना बड़ा गट्स और इतना बड़ा जिगरा जो है वो कुछ ही लोगों के अंदर है कि मतलब इतने कार्यकर्ताओं के बीच में अकेले जाकर उनसे आंख से आंख मिलाकर दहाड़ कर उनसे ये पूछना कि नौकरी के मुद्दे पर क्या, आ, क्या है आपका एजेंडा, नौकरी पर आप क्या कहना चाहते हैं। हिंदू मुस्लिम के नाम पर लड़ाने से थोड़ी होगा, आ, मंदिर मस्जिद से थोड़ी होगा, नौकरी पर क्या आपकी राय है। जब वो ये बोलते हैं तो कुछ लोग ठहरते भी हैं। बीजेपी के कार्यकर्ताओं में कई ऐसे लोग हैं जो ठहर कर उसकी बात सुनते हैं। मजबूरी ये है कि यही सच्चाई है, सुनना पड़ता है लोगों को जब सामने से आदमी आकर सच कहता है। आप देखिए वीडियो, उसके बाद हम आगे बात करते हैं।
अरे ये, ये ढूंढना झंडा झूठा दे रहे हैं, विपक्ष को खत्म करना चाह रहे हैं ये लोग। हाँ। पैंतालीस सीटें आने के बाद इनके कल ठिकाने नहीं आ पा रही। हाँ। अगर ये सत्ता माना ज्ञापन देने क्या जरूरत पड़ रही है? हाँ। एक फोन करे तुरंत काम होगा इनका तो। और पता नहीं क्या कर रहे हैं, जनता को गुमराह कर रहे हैं ये लोग, जनता को गुमराह कर रहे हैं ये लोग, जनता गुमराह। रोजगार इनके घरों नहीं, रोजगार इनके पास नहीं बिल्कुल भी। इनके पास रोजगार नहीं, ऐसे मुद्दे उठाते हैं लोग, झंडे उठा के रहते, काम नहीं उनके पास, काम नहीं बिल्कुल। रोजगार के मुद्दे पर जीरो इनकी सरकार। ए भाई। बिल्कुल। काम का मैं सीबीआई ने इन्होंने पागल बना रखा, पढ़ लिखो का इतना पागल बना रखा ना रोजगार हम गाड़ी दे चलते अभी। अरे झंडे उठा के आजा, बेरोजगार लोग यहाँ प्रचार करते हैं सरकार का। अगर ये करना है तो सरकार को जो है रोजगार के बारे में सोचो ना, तो रोजगार देते हैं हम मंदिर मस्जिद और मंदिरों के लिए भी वहाँ झंडे बैठे हैं। क्या सरकार है हिंदू, कहाँ की सरकार है? मंदिरों में भी जो है ढुआ रहे मंदिरों को, हिंदुओं के मंदिर को भी वहाँ धरना बैठे मंदिर के लिए। जब हिंदुओं की सरकार तो मंदिर के लिए धरना क्यों बैठे? परमिशन दो तुरंत मंदिर बनने की।
और ये झंडा लेकर आते फूल वाले, अब उनको ना तो इनके पास रोजगार ले कोई मुद्दा, ना रोजगार निकाल ले। बीएड वाले की भर्ती इनको, बीएड वाले क्या काम करे, प्राइमरी टीचर नहीं बन सकते। पहले लालच देकर सत्तावन सत्तावन हजार रुपए फीस बदली, अब उनको अरे सुप्रीम कोर्ट उनको बीएड वाले प्राइमरी टीचर नहीं बन सकते। अरे जब तुम शासन पर बैठा दे, थारे हाथ में कुछ नहीं तो तुम राजा किस काम के फिर? आम आदमी है फिर तो तुम अगर राजा हो तो फिर इन बेरोजगार पढ़े लिखे के इनके बारे में सोचो। सबसे पहले तो वो रोजगार के बारे में सोचो।
तो वीडियो आपने देख लिया कि कैसे बीजेपी के कार्यकर्ताओं के बीच एक बेरोजगार युवक पहुंचता है और वो अपनी पीड़ा बताता है। वो बताता है कि कैसे बीएड कर लेने के बाद भी जो है वो कोई नौकरी की, कोई नौकरी का नया ऑप्शन उनके सामने समझ में नहीं आ रहा है। और बीजेपी वालों को ये हिदायत भी देता है कि रोजगार के बारे में सोचो, रोजगार पर आपका क्या एजेंडा है, रोजगार के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं। ये वो बड़े सवाल हैं जिस पर बीजेपी कभी कुछ नहीं कहती। इस पर ना लोगों ने तरह तरह के कमेंट भी किए हैं। मैं ये वो कमेंट भी पढ़ूंगी कि कैसे जब कोई इंसान सामने से आकर नौकरी के बारे में बात करता है तो कुछ लोगों को तिलमिलाहट महसूस होती है, कुछ लोगों को उलझन महसूस होती है। अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि एक इंसान पढ़ने के बाद समाज को कुछ देना चाहता है और अपने परिवार का पालन पोषण करना चाहता है, अपने प्लेट के लिए रोटी चाहता है, उसके लिए वो सरकारों से ही मांग करेगा, विपक्ष से नहीं। तो बहुत सारे लोग जो है वो ये कमेंट कर रहे थे कि सर के बाल से ऐसा लग रहा है कि बुजुर्ग हो चला है, नौकरी तो इसे उस समय भी मांगनी चाहिए थी, लेकिन उस समय क्योंकि ये सरकार का चाटुकार था तो मांग नहीं पाया, अब सरकार का विरोध कर रहा है। इस तरीके के कमेंट कमेंट्स बहुत तरीके थे। कुछ लोग उसको पॉलिटिकल देख रहे थे, कुछ लोग उसे सच भी बता रहे थे और कह रहे थे बहुत बड़ा जिगरा चाहिए, ऐसे गट्स वाले लोग कम हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन मैं लोगों का कमेंट दिखाने से पहले ना स्क्रीन पर दो न्यूज़ कटिंग दिखाना चाहती हूँ। जो लोग ये कहते हैं कि ये युवा जो हैं वो सरकारी नौकरी के लिए भाग रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ सरकारी नौकरी चाहिए, सरकारी नौकरी के लिए पागल हुए पड़े हैं, तो ये दो अखबार की आर्टिकल है। देखिए एक कमेंट भी था, आ, इन्होंने इन्होंने अपने नाम के आगे मोदी भी लगाया हुआ है। ये कह रहे हैं कि 35% लोगों को सरकारी नौकरी चाहिए। इन्हीं लोगों, जिन लोगों का ये एजेंडा रहता है, जिन लोगों का ये सवाल होता है कि नौकरी जैसे मांग पर लोग कहते हैं सरकारी नौकरी के लिए क्यों टिके हो भाई, नौकरियां बहुत है, पकौड़ा भी तल सकते हो। इस इन जैसे लोगों को ही बताना है। स्क्रीन पर आप देखिए, हम बात कर रहे हैं रिलायंस की, टाइटन की, वो बड़े बड़े ब्रांड जो अपने अपने एम्प्लॉयज़ की छटनी कर रहे हैं, लगातार छटनी कर रहे हैं। अगर हम सिर्फ रिलायंस की बात करें, वो सबसे बड़ी कंपनी जिसको सरकार सबसे ज़्यादा मदद करती है, मुकेश अंबानी, अडानी, ये वो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिनको सरकार सबसे ज़्यादा सपोर्ट करती है। उनमें से बहुत सी ऐसी कंपनियां हैं। रिलायंस की बात कर लीजिए सिर्फ तो ना, रिलायंस इंडस्ट्री ने बयालीस हज़ार एम्प्लॉयज़ की कटौती की है, उनकी नौकरियां उनसे छीनी है। तो ये बयालीस हज़ार लोग जो कल तक कमा रहे थे आज वो बेरोजगार हैं। तो बहुत सारे लोग जो ये कह रहे हैं ना कि नौकरी जैसे मसले पर सरकारी नौकरी का इंतजार करते हैं, तो भाई एक बात समझिए कि प्राइवेट सेक्टर में भी नौकरियां नहीं हैं और इस तरीके की खबरें कभी नहीं आती।
कभी बताया भी नहीं जाता। मतलब सेंसर बोर्ड जैसी चीज़ें आ जाएंगी, महंगाई के बारे में नहीं नौ बात होगी, नौकरी के बारे में बात नहीं होगी। तो आर्टिकल देखिए, आर्टिकल में ये आपको पता चल रहा होगा कि रिलायंस इंडस्ट्री ने अपनी बयालीस हज़ार नौकरियों की जो है न, नौ, लोगों की जो है वो नौकरियां छीन ली हैं, नौकरियों में छट छटौती कर दी है। ये उनके वर्क फोर्स का ग्यारह प्रतिशत हिस्से हिस्सेदारी थी, इतने परसेंट लोगों की उन्होंने जो है वो छटनी कर दी। 2022 और 2023 के वार्षिक रिपोर्ट की बात की जाए रिलायंस इंडस्ट्री की, तो इनके कंपनी में दो लाख पैंतालीस हज़ार कर्मचारी थे, लेकिन 23 और 24 में इनके एम्प्लॉयज़ की संख्या दो लाख सात हज़ार रह गई। तो इस तरीके से कैसे आप देख सकते हैं कि ये अपने एम्प्लॉयज़ की लगातार कटौती कर रहे हैं। और पिछले साल की बात की जाए तो इन्होंने अड़तीस हज़ार एम्प्लॉयज़ की कटौती की थी। पिछले साल अड़तीस हज़ार की छटनी करने के बाद इस साल फिर बयालीस हज़ार लोगों की छटनी कर दी। तो ये सरकारी नौकरी नहीं मांग रहे होंगे, ये लोग भी जब निकले होंगे रिलायंस कंपनी से, तो जब रिलायंस में गए होंगे तो रिलायंस कोई सरकारी कंपनी तो है नहीं, प्राइवेट है, दस बारह पंद्रह हज़ार की नौकरी है, उसके बाद इस तरीके की छटनी हो जा रही है। और मैं इसके बाद एक और स्क्रीन पर आपको दिखा रही हूँ कि पांच बड़ी कंपनियां जो हैं उन्होंने कैसे अपने एम्प्लॉयज़ की लगातार जो है वो छटनी की है, कटौती की है। तो इस तरीके की खबरें ना आपको दिखाई जाती हैं ना आपको बताई जाती हैं। ये दूसरा आप देखिए, बढ़ती बेरोजगारी के बीच कमजोर मांगों के कारण खुदरा क्षेत्रों में बड़ी छटनी। रिलायंस टाइटन समेत पांच बड़ी कंपनियों ने निकाले बावन हजार कर्मचारी। तो पहले तो सरकारी नौकरी का ऑप्शन है नहीं। अब आप एएलपी की बात करिए, आप रेलवे की बात करिए, आप पुलिस की बात करिए, आप टीचरों की बात करिए, आप लेक्चरार्स की बात करिए, सारे पद खाली हैं, लेकिन वो भरे नहीं जा रहे। सरकारी नौकरियां हैं नहीं, प्राइवेट सेक्टर में लगातार छट छटनी हो रही है। और इस मुद्दे पर अगर आप बात करते हैं तो आप क्या हो जाते हैं, विपक्षी, आप हो जाते हैं कठपुतली, जो विपक्ष के इशारे पे नाचने वाला। मतलब इस तरीके का कमेंट तो मुझे दिखा था इनके लिए। अब ये टाइटन है, डीमार्क है, वीमार्ट है, बाटा है और जुबिलेट, ये वो कंपनियां हैं जिन्होंने लगातार अपने एम्प्लॉयज़ की छटनी की है। ये स्क्रीन पर हम जो है आपको दिखा रहे हैं, आप उसको इत्मीनान से पढ़िएगा अगर आपके पास समय हो तो, नहीं तो इस तरीके की खबरें किसी को पसंद नहीं आती। तो मैं कुछ कमेंट पढ़ देती हूँ जो इस लड़के के लिए लिखी गई थी जब ये वीडियो सोशल मीडिया पर आया था, क्योंकि इसने बात बात में ये भी कहा था कि लोगों को धर्म के उसमें उलझाया जा रहा है, धर्म के आड़ में लोगों को जो है वो फंसाया जा रहा है, इस तरीके की बात। तो ये जो है वो कमेंट एक है, उन्होंने लिखा है कि यही भारत का हाल है, यहाँ पर धर्म के नाम पर ही लोगों को उलझाया जाता है। उसके बाद दूसरा कमेंट है वो है कि इस बेरोजगार युवक के माथे के झड़े हुए बाल ये बताते हैं कि ये बहुत पुराना बेरोजगार है, आज़ादी के ज़माने का बेरोजगार है। मतलब अगर आज़ादी के ज़माने का कोई बेरोजगार होता तो वो शायद ज़िंदा भी नहीं होता, लेकिन शायद इनको पता भी नहीं होगा कि देश के कितना पहले आज़ाद हो गया। दूसरा कमेंट है कि बहुत दर्द है भाई में। फिर ऐसे ही बहुत सारे कम कमेंट है, क्योंकि ये जो शख्स है वो ऐसा नहीं है कि अनपढ़ है, पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन लोगों ने इसके एजुकेशन पर भी सवाल खड़ा किया कि आ, इससे भी पूछो तो इंटर के सवाल का भी जवाब नहीं दे पाएगा, पढ़ पढ़ा पढ़ना लिखना तो होता नहीं है उन्हें, डिग्री लेकर ले लेते हैं और नौकरी की मांग करने लगते हैं। मतलब देश में अगर आप नौकरी की मांग कर रहे हैं तो आप सबसे ज़्यादा देश विरोधी हैं, सबसे ज़्यादा सरकार विरोधी हैं और सबसे ज़्यादा विपक्ष के एजेंडे पे चलने वाली कठपुतली हैं। नौकरी आप मांगिए मत, भूखे आप अगर रह सकते हैं तो रहिए, जेन्युइन मांग आपको करनी नहीं है। ये एक कमेंट है जिसमें लिखा है, इतनी हिम्मत और दर्द दिख रहा है इस भाई में, इतने कार्यकर्ताओं के बीच अपनी बात रखी, अकेले रखी, उन कार्यकर्ताओं को भी रुक कर उनकी बात सुननी पड़ी, क्योंकि सच इन्हें भी पता है, बीजेपी कार्यकर्ताओं को भी पता है। फिर निहारिका है, उन्होंने लिखा है, इतने गुस्से, आदमी गुस्से में, इंसान गुस्से में सच ही बोलता है, इस भाई ने भी प्रूफ कर दिया। बीजेपी वाले नेताओं के मुंह पर ही इनकी असली इनकी असलियत इन्हें दिखा दी। इस तरीके के कमेंट दे। और फिर एक तरीके एक और कमेंट है, देश में बेरोजगारों का क्रोध धीरे धीरे फूटता जा रहा है, अगर बीजेपी समय से पहले नहीं जागी तो बेरोजगारों का क्रोध ज्वालामुखी की तरफ फटेगा और जितने भी अंधभक्त हैं उनका इलाज भी कर सकता है। इस तरीके का कमेंट। फिर एक कमेंट है, बहुत अच्छा भाई, अच्छा सवाल पूछा तुमने, इसी तरीके का सवाल पूछना चाहिए, वो भी सरकार से पूछना चाहिए, विपक्ष से नहीं। तो इस तरीके का इस तरीके के कमेंट्स जो लोग करते हैं वो शायद ये समझ पाते हैं कि सरकार तो हमेशा, सवाल तो हमेशा सरकार से ही पूछा जाएगा, जिसके पास सत्ता होगी, जिसके पास ताकत होगी, सवाल उसी से पूछा जाएगा। लेकिन अफसोस कि कुछ लोगों को ये बात समझ में नहीं आती। कुछ लोग भक्तिमय हैं, शायद अंधभक्त हैं, उन्हें ये बात समझ में नहीं आती है कि आज अगर नौकरियां इस तरीके से कटती रही, छटती रही, तो कल आपके बच्चे के लिए भी नौकरी नहीं बचेगी। तो फिर आप भी ज्ञान देते रहिएगा कि अच्छे से पढ़ा नहीं, डिग्रियां फर्जी हैं, ये सारी चीज़ें। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा वो हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए। इसके अलावा आप हमें प्ले स्टोर के माध्यम से भी हमसे जुड़ सकते हैं। हमारा ऐप है भारत एक नई सोच के नाम से, उसको डाउनलोड ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।